हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप? इस वीडियो में बात करेंगे USA vs PAK Dream11 prediction, यानी अमेरिका और पाकिस्तान के बीच में दोस्तों मैच होने वाला है। और ये मैच आपको बता दूं क्रिकेट का है, किसी और फील्ड का नहीं। तो क्रिकेट के मैच में आपको यहाँ पे यूएसए और पाकिस्तान आज भिड़ती दिखने वाली है। बड़ा मजेदार मैच होगा दोस्तों, क्योंकि पाकिस्तान की टीम बेहतर है लेकिन यूएसए कुछ हाल ही में अच्छी फॉर्म करके आ रही है। टेलीग्राम पे सारे फाइनल अपडेट आपको मिल जाएंगे। टॉस से पहले कैसे पिच रिपोर्ट है, कैसा बल्लेबाजी क्रम है, इमाद वसीम की इंजरी की न्यूज़ है तो कौन उनकी जगह खेलेंगे, सब बताऊंगा। लेकिन फाइनल अपडेट आपको टेलीग्राम पे आता है। टेलीग्राम का link video description top comment में जरूर जुड़ जाए। यूट्यूब पे भी हमें सबसे पहले सब्सक्राइब करें। देखिए इस वीडियो के नीचे ही आपको ऐसा कुछ लाइक बटन देखने को मिलेगा, जरूर लाइक करें, वीडियो को जरूर सब्सक्राइब करें चैनल को, और ध्यान से बेल आइकन भी प्रेस कर दे। ये बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन करोगे ऑन तो मेरी सारी वीडियोस आप तक सबसे पहले आएंगी। मैच होने वाला है Grand Prairie Stadium Dallas Texas में। डैलस में आपको अच्छी खासी विकेट देखने को मिली, इनफैक्ट काफी बढ़िया विकेट थी। सबके लिए कुछ ना कुछ है, लेकिन बल्लेबाजों को सबसे ज्यादा सपोर्ट है, मैं इतना कहूंगा, वही मैंने लिखा है। अगर आप देखेंगे मैच वन यहाँ पे हुआ था वर्ल्ड कप का, कनाडा अमेरिका के बीच में एक हाई स्कोरिंग मैच हुआ था, बहुत तगड़े रन बन गए थे उस मैच में। कनाडा ने 194 किए, अमेरिका ने उसे भी चेस कर दिया। आठ में चार विकेट फास्ट हो गई, दो स्पिन दो रन आउट। ठीक है, यहाँ पे देखेंगे दोस्तों नेपाल 106 ही कर पाया, नेदरलैंड ने आसानी से चेस कर लिया। चौदह में नौ विकेट फास्ट, चार स्पिन एक run out. Of course Netherland को थोड़ा एफर्ट लगा था बट वो टोटली कंट्रोल में थे। तो मैं कहूंगा बेहतर विकेट है, यहां वाले मैच पर ज्यादा ध्यान दो। बाकी कई बार होता है यूज्ड विकेट आ जाती है तो रन कम होते हैं, वो चीज देखनी पड़ेगी। पाकिस्तान मेरे हिसाब से अच्छी स्कोरिंग कर सकता है इस मैच में। बाईस में दोस्तों तेरह विकेट फास्ट, छह स्पिन तीन रन आउट ओवरऑल दिखे। बॉलर्स के लिए थोड़ा बहुत कुछ है, लेकिन बल्लेबाज यहां पे काफी बेहतर कर रहे हैं। अब एक चीज देख के चलना, कोई और सरफेस यूज हो जाए जिसकी नेचर थोड़ी डिफरेंट है तो वो मैं आपको टेलीग्राम पे ही बताऊंगा, जो टॉस के टाइम हमारे पास न्यूज आएगी। ये सारे यूएसए के प्लेयर्स की आपको फॉर्म देखने को मिल रही है। मैंने यूएस कनाडा के मैच में सारा कुछ एक्सप्लेन किया था, बट मैं फटाफट फिर से बता देता हूँ जो इनके बेस्ट प्लेयर्स हैं उनके बारे में। तो विद the allround अगर मैं बात करूं स्टफ, यानी बैटिंग बॉलिंग दोनों से, स्टीवन टेलर ऑफ स्पिन करते हैं, बढ़िया बल्लेबाज भी हैं, ओपनिंग पे आते हैं। शैडले वंश काल्विक फास्ट बॉलर हैं जो लोअर ऑर्डर में बल्लेबाजी करते हैं। Corey Anderson former New Zealand Kiwi player, ये भी बॉलिंग भी करते हैं, मीडियम पेस बल्लेबाजी भी करते हैं, लेफ्ट हैंडेड। ये तीन इनके बेस्ट खिलाड़ी है। Harmeet left arm orthodox spin करते हैं, कुछ बल्लेबाजी भी। अली खान इनके बेस्ट फास्ट बॉलर है। जसदीप नटरवालकर भी फास्ट करते हैं। बल्ले में एरन जोन्स ने लास्ट मैच में बहुत बढ़िया खेला, लेकिन वर्ल्ड कप से पहले फॉर्म अच्छी नहीं थी, पहले ही मैच में आके बढ़िया काम करके दिखाया। एड्रियस गाउस भी साउथ अफ्रीकी खिलाड़ी हैं, अपने टाइम के काफी ज्यादा ताबड़तोड़ बल्लेबाज है, अब भी यहाँ पे आपको यूएसए के लिए खेलते दिख रहे हैं। साउथ अफ्रीका की डोमेस्टिक क्रिकेट में बहुत पहले से खेल रहे हैं। तो टेलर साहब और मुनांक साहब ओपनिंग पे आएंगे। Taylor and Monank Patel left hand right hand option है। Then Adrius Gous, Aaron Jones जो लास्ट मैच के हीरो थे, then Corey Anderson, Nitish Kumar, Shadley, Harmeet Singh, Jasdeep Singh, ठीक है, नटरवालकर और अली खान। ठीक है, Ali Khan is very good fast bowler, ये आपको पता होगा, यूएसए के लिए खेलते हैं, लेकिन डोमेस्टिक लीग्स में काफी नाम है। पहला मैच यूएसए जीत के आई है एरन जोन्स के बदौलत, जिनकी फोटो भी आपको देखने को मिल रही है यहाँ पे। और भाई पहले ही मैच में क्यों ना तारीफ करी जाए, 94 not out थे, छक्कों पे छक्के मारे थे इन्होंने, काफी अच्छे सिक्सेस लगाए थे।
बल्ले से एड्रियस गाउस का भी 65 आया था। इवन आप देखो नीतीश कुमार, शैडले, इन सबकी बल्लेबाजी की जरूरत ही नहीं पड़ी जो पाकिस्तान के सामने पड़नी चाहिए। ओपनर्स इनके फेल हो गए थे, स्टीवन टेलर ने जीरो मारे थे, मोनांक पटेल भी जल्दी आउट हो गए थे, थोड़ा सा स्लो खेलते हैं मोनांक पटेल, बहुत एग्रेसिव नहीं है। 16 रन की यहाँ पे पारी इन्होंने खेली थी। अगर मैं गेंदबाजी की बात करूं, हरमीत ने ओवर अच्छे डाले थे, पूरे चार ओवर डाले थे। इंडिया के लिए एक टाइम पे अंडर 19 खेल चुका बंदा, तो आपको नहीं पता तो अंडर 19 खेल चुके, राजस्थान रॉयल्स में रह चुके हैं एक सीजन। चार ओवर सत्ताईस पे किए थे, बढ़िया बॉलिंग थी। अली खान इनके डेथ बॉलर हैं, ये भी चार ओवर करते हैं, अठारहवां बीसवां ओवर किया, इससे आपको अंदाजा लगता है डेथ बॉलर है। यूएसए की यदि पहले बॉलिंग हो आपके लिए मस्ट have बन जाएंगे, सबसे पहली चॉइस अली खान हो जाएंगे। फिर आपको कोरी एंडरसन दो से तीन ओवर देंगे, जसदीप दो से तीन ओवर देंगे, शैडले तीन से चार ओवर देंगे, नटरवालकर तीन से चार ओवर देंगे, लगभग यही कहानी आएगी। स्टीवन टेलर एक से दो डिपेंडिंग ऑन सिचुएशन, ठीक है। बाकी आप इनके बॉलिंग नंबर्स देख सकते हो ओवरऑल कैसे रहे हैं। हरमीत और अली खान मैं कहूंगा इनके मेन बॉलर्स हैं, इन पर्टिकुलर अली खान बेस्ट इनके डेथ बॉलर भी हैं, अगर यूएसए की पहले बॉलिंग हो आपके लिए मस्ट have बन जाएंगे। ओवरऑल स्टैट्स आप देख लो, मैंने किसी के नहीं यहाँ से छुपाए आपसे, जिसके भी हैं सब हैं, matches, innings, runs, average, century, half century, wicket, ताकि आप किसी का भी स्टैट देख पाओ। ओवरऑल टी ट्वेंटी नंबर, यहाँ मैचेस बल्ले से कितने रन है, लेकिन बॉलर्स में तो ज़्यादा विकेट मैटर करती है, तो मैचेस और विकेट को ध्यान रखना। इसी से पता लग रहा है अली खान कितने एक्सपीरियंस्ड है, ठीक है। अब पाकिस्तान की बात करेंगे, कोई वार्म अप मैच नहीं खेला, इंग्लैंड से दो मैच की सीरीज इन्होंने इनफैक्ट चार मैच की सीरीज खेली, दो मैच रद्द हो गए बारिश से, दो मैच हुए, उसमें आप देखोगे इनके प्लेयर्स का फॉर्म कैसा था, आइए डिस्कस करते हैं। रिजवान ने ठीक ठाक ही किया था, तेईस और जीरो किए थे, लेकिन उससे पहले इनका फॉर्म अच्छा था तो इनफॉर्म कह सकते हो। आजम का फॉर्म बल्ले से उतना खास नहीं है, कैचेस भी ड्रॉप कर रहे हैं यहाँ पे थर्टी एट थर्टी वन। उस्मान खान का फॉर्म अच्छा है, बहुत अंडररेटेड खिलाड़ी है, स्टार प्लेयर है और मेरे हिसाब से पाकिस्तान की बिग फाइंड होने वाली है। बाबर आजम का फॉर्म अच्छा है और मेन खिलाड़ी भी है, यूएसए के सामने कुछ बड़ा करना चाहेंगे। फखर जमान का भी फॉर्म ठीक है, ये भी अच्छी बात है, और ये इंग्लैंड के सामने टाइम अच्छा कर रहे थे बॉल, पर्टिकुलरली पहले मैच में पैंतालीस मारे थे, दूसरे में नौ, ठीक है। सैम आयुब का फॉर्म उतना अच्छा नहीं है, शदाब फॉर्म का उतना अच्छा फॉर्म नहीं है, लेकिन यूएसए के सामने परफॉर्म कर सकते हैं। इफ्तिकार का फॉर्म अच्छा है, with the bat with the ball, आप देखोगे बॉलिंग से उतना यूटिलाइजेशन नहीं मिला, बट बंदा पीएसएल में अच्छी बॉलिंग भी किया था और बल्ले से इन्होंने अच्छी फिनिशिंग करके दिखाई है। इमाद आई थिंक इंजर्ड है, हालांकि फॉर्म अच्छा था, इंग्लैंड के सामने एक मैच खेले थे, बाईस और दो विकेट किए थे, दूसरे में बाहर हो गए थे ये इंजरी से। शाहीन शाह अफरीदी का फॉर्म अच्छा है, जीरो थ्री थ्री विकेट्स, तो लगातार तीन तीन विकेटें निकाल के आ रहे हैं। ऑफकोर्स नसीम शाह का फॉर्म डिसेंट है, खराब नहीं है। हैरिस रॉफ का अच्छा फॉर्म है, तीन और दो विकेट, और मोहम्मद आमिर का ओकिश फॉर्म है, अब्बास अफरीदी का ठीक है, अबरार अहमद का लेग स्पिनर का ठीक है फॉर्म। तो ये हमने सब पाकिस्तान की फटाफट फॉर्म डिस्कस कर ली। अब क्योंकि इमाद वसीम की इंजरी की न्यूज़ आ रही है, मुझे लगता है चार पेसर्स की तिकड़ी खेलने वाली है, इनफैक्ट तिकड़ी नहीं, मुझे तो चौकड़ी कहना चाहिए। तो मुझे लगता है चार प्लेयर्स फास्ट बॉलिंग में खेलेंगे, शाहीन अफरीदी, नसीम शाह, मोहम्मद आमिर, हैरिस रऊफ।
पांचवें बॉलर हो सकते हैं शदाब खान, और अगर जरूरत पड़ी तो ऑफ स्पिन डाल सकते हैं इफ्तिकार। बाकी बल्लेबाजी लगभग तय है, रिजवान और बाबर ओपनिंग, उस्मान खान नंबर तीन पे। एक ऑप्शन ये भी है सैम आयब को ओपनिंग करवा लो, वो आपको ऑफ ब्रेक ऑप्शन भी देते हैं। सैम आयब और रिजवान से ओपनिंग करवा के बाबर नंबर तीन पे, फिर उस केस में उस्मान खान को बाहर जाना पड़ेगा। बट मेरे हिसाब से ये पाकिस्तान की बेस्ट लाइनअप रहने वाली है। अगर टीम चाहे मोहम्मद आमिर की जगह किसी और स्पिनर को भी खिला सकती है, क्योंकि इमाद वसीम इंजर्ड है तो वो मुझे डाउट है कि यहाँ पे कौन खेले। ऑफकोर्स इनके पास अबरार अहमद है, बट क्या इनको मौका मिलेगा? पीएसएल में तो ठीक खेल गए थे, बट यहाँ डाउट रहेगा कैसा करते हैं। अब यहाँ पे आप देख रहे हो इनके full stats info, average wise इनके तीन बेस्ट खिलाड़ी हैं, इनफैक्ट चार भी मान लो अगर आप फखर जमान को भी गिन रहे हो, बट मेरे हिसाब से रिजवान 43 की एवरेज, बाबर 43 की एवरेज, उस्मान डोमेस्टिक खेले हैं ज़्यादा लेकिन 37 की एवरेज, अच्छे प्लेयर हैं। और फखर जमान का भी आप रीड करोगे तो आपको नंबर्स ठीक देखने को मिल रहे हैं, स्ट्राइक रेट अच्छा है, ये इनका एक्स फैक्टर है, लेफ्टी है, ये इनका एक्स फैक्टर है, एवरेज 28 है। तो ये चार खिलाड़ी बल्ले से बेस्ट है, फिनिशिंग करेंगे इफ्तिकार। बॉलिंग में सभी इनके अच्छे बॉलर्स हैं, काफी ज्यादा एक्सपीरियंस बॉलर्स हैं, काफी मैचेस खेले, 200-200 मैचेस लगा रखे हैं सबने। देखो आप, अब्बास और अबरार के कम है लेकिन उनके खेलने के भी चांस कम है। तो बॉलिंग आई थिंक इनकी काफी स्ट्रेंथ है। Left arm fast Shaheen Afridi, death bowler Haris Rauf, Naseem Shah, Mohammad Amir भी लेफ्ट आर्म फास्ट, बहुत अच्छी बॉलिंग है। बाकी एक बार अगर आप देखोगे मैचअप्स देखो, कुछ मेजर लीग में प्लेयर्स खेले थे, अब ज़्यादा मतलब नहीं है क्योंकि इमाद वसीम इंजर्ड हो गए हैं, फिर भी टेलर को आउट किया है, मुनांक पटेल भी इमाद के आगे, ये सब इंजर्ड हो गए हैं। एड्रियास गाउस मोहम्मद आमिर और हैरिस रऊफ पे आउट है। ये आपके लिए इंटरेस्टिंग नंबर्स है क्योंकि इनका सामना होगा अभी। एड्रियास गाउस वन डाउन है और मोहम्मद आमिर हैरिस रऊफ फास्ट बॉलिंग करेंगे। कोरी एंडरसन देखोगे मोहम्मद आमिर के आगे वनडे में आउट है, बाकी वनडे न्यूजीलैंड से खेले थे उस टाइम। नीतीश कुमार शदाब पे आउट है। इमाद का नाम मैं ज़्यादा ले नहीं रहा क्योंकि इमाद खान के खेलने के आपको पता है इमाद वसीम के चांसेस कम है, साइड स्ट्रेन की वजह से इंजरी है, ठीक है। इमाद का नाम काफ़ी आएगा मैचअप में, बट मैं ज़्यादा ले नहीं रहा। रिजवान हो गए, उस्मान हो गए, कोई ज़्यादा मैचअप इंपॉर्टेंट है नहीं। कोरी एंडरसन ने एक बार वनडे में बाबर को आउट किया और कुछ देखने वाला है नहीं है। शदाब जरूर कुछ मेजर लीग क्रिकेट में खेले थे, तो शदाब नेत्रवलकर के आगे आउट हुए हैं। सैम अयूब का नॉर्मल, इमाद अली खान के आगे, बट इमाद का पहले बताया खेलने का चांस कम है। यूएसए ने प्रैक्टिस मैच दोनों जो थे बारिश में धुल गए, पाकिस्तान वार्म अप मैच खेली ही नहीं। तो आइए फटाफट सारा डेटा देख लिया, टीम करने चलते हैं। दोस्तों विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको मिलेंगे मोहम्मद रिजवान, पाकिस्तान के ओपनर, मैं इनको ही लेके चलूंगा। हालांकि विकेट कीपिंग आजकल आजम खान कर रहे हैं, बट सच बताऊं तो इन्होंने काफी कैचेस भी ड्रॉप किए हैं, वाइड्स के चौके भी दिए हैं, रोकने में इन्हें मुश्किल आई है। तो शायद से अगर पाकिस्तान बोल्ड बने तो they can go for Usman Khan as wicket keeper, ये बंदा भी विकेट कीपिंग करता है, वरना रिजवान तो है ही। तो ऐसा नहीं है पाकिस्तान को विकेट कीपर की जरूरत है, बट क्योंकि इनका एक्सपीरियंस है आजम खान का सीपीएल में, इनको इसलिए सिलेक्ट किया गया। ऑफकोर्स ये मैच यूएसए में, वेस्ट इंडीज में नहीं, बट देन अगेन आगे के मैचेस वेस्ट इंडीज में भी होंगे, स्पेशली सुपर एट के, ठीक है। अगर हम बात करें एड्रियस गाउस की, बहुत अच्छे खिलाड़ी है, ताबड़तोड़ है, लेकिन भाई मैचअप में दिक्कत थी, हैरिस रऊफ ने भी आउट किया था, मोहम्मद आमिर भी तंग कर सकते हैं, Shaheen Shah Afridi is no less.
बट एड्रियस गाउस में ना एबिलिटी है, जब वो मारते हैं ना तो वो दे के मारते हैं, मतलब कि बीच में नहीं रुकते। तो ये इनकी एबिलिटी की वजह से ये डिफरेंशियल खिलाड़ी हैं। आज तो पैंसठ परसेंट सेलेक्ट किया लोगों ने, आप भी कर सकते हो। मोनांक पटेल ओपनिंग पे विकेट कीपिंग करेंगे, एड्रियस गाउस विकेट कीपिंग नहीं करेंगे, मोनांक पटेल करेंगे। ये चीज देख के चलना। मोनांक पटेल के पिछले मैच में लग भी गई थी, तो क्या उस वजह से फिंगर पे लगी थी, क्या उस वजह से ये होगा कि एड्रियस गाउस कर जाए विकेट कीपिंग, ये थोड़ा देखने वाला होगा। वो भी मैं श्योरिटी नहीं रखता क्योंकि मैंने ये कहीं रीड किया था, मैंने देखा नहीं था लगते हुए, बट ये वार्म अप में हुआ था या फर्स्ट मैच में हुआ था, ये चीज़ देख के चलना। But I think Monank Patel he opening पे आने वाले हैं और विकेट कीपिंग भी करने वाले हैं, तो मैं नहीं रख रहा। लेकिन अगर गाउस विकेट कीपिंग करे ना तो वो और बेहतर चॉइस हो जाएंगी, क्योंकि वो वन डाउन पे अच्छे स्कोरर भी हैं, प्रोलिफिक स्कोरर हैं। उस्मान खान को रख रहा हूँ, सिलेक्शन कम है लेकिन वन डाउन के खिलाड़ी हैं, कंसिस्टेंट है, इजीली आउट नहीं होते, ग्राउंडेड शॉट्स अच्छे हैं, स्पिन बढ़िया खेलते हैं, पेस बढ़िया खेलते हैं, तो ही इज अ प्लेयर जिसको मैं हमेशा टीम में अपने रखने की सोचता हूँ, ठीक है, ध्यान रखना। लास्ट मैच जो इंग्लैंड के सामने हुआ था, इन्होंने पैंतीस छत्तीस रन किए थे, मैंने इनको रखा था फखर जमान के ऊपर, लोग फखर जमान साथ गए थे जबकि इन्होंने रन ज़्यादा बनाए थे, ठीक है, फायदा मिला था तब भी। बाकी आजम खान काफ़ी नीचे आ रहे हैं। अगर बल्लेबाजी में बात करूँ, बाबर आजम मस्ट है, मैं आपको ओपनिंग पे भी दिख सकते हैं, नहीं तो बाई चांस सैम आयो आए तो ये वन डाउन पे भी जा सकते हैं। बट बाबर आजम आपको पता है मस्ट है, मैं टॉप स्कोरर कैटेगरी में आते हैं, पाकिस्तान के बेस्ट बैटर हैं, इसमें कोई शक की बात नहीं है। एरन जोन्स ने यूएसए से जो 94 not out की पारी खेली थी भाई, अगर आपने नहीं देखी वो एक बार आप हाईलाइट जरूर देखो। बट हैविंग सेड that, मैं पाकिस्तान की बॉलिंग को बैक करूं, मैं ये मानता हूं कि स्पिन डिपार्टमेंट इमाद के बिना फीका है, शदाब की फॉर्म बेहतर नहीं है, बट जो पेस डिपार्टमेंट है पाकिस्तान का फॉर्मेडेबल है, चाहे वो नसीम हो चाहे हैरिस रऊफ। और जिस टाइम पे टू डाउन एरन जोन्स की उम्मीद है भाई, ये स्पिन बहुत बढ़िया खेलता है, शदाब को ये दे दे के मारेंगे, मेरे को लगता है शदाब को ये मार लेंगे। लेकिन हैरिस रऊफ भी उस फेज में बॉलिंग करते हैं, छह से चौदह में ना वो दो से तीन ओवर डाल देते हैं, कई बार दो ओवर बहुत अच्छी जाए तो तीन ओवर भी, तो हैरिस रऊफ इनका थोड़ा सा काम खराब कर सकते हैं, ये चीज देख के चलना। स्पिन बहुत बढ़िया खेलते हैं ये एरन जोन्स, मतलब मैंने आपको ये शायद पिछली वीडियो में भी बोला था, यूएसए का बेस्ट अगर कोई स्पिन का खिलाड़ी है वो एरन जोन्स है। कई बार हमें लगता है यार कोई सब कॉन्टिनेंट इंडियन प्लेयर होगा, शायद मोनांक स्पिन अच्छा खेलते होंगे, इंडिया में आदत होगी स्पिन खेलने की क्योंकि आए तो गुजरात से ही है, बट कहानी उल्टी है, एरन जोन्स उनके बेस्ट स्पिन बॉलिंग के प्लेयर हैं। फखर जमान टू डाउन पे आएंगे, मेरे को एक्सपेक्टेशन भी है बड़ा स्कोर कर सकते हैं, स्पेशली अगर पाकिस्तान बैट फर्स्ट करे। चेजिंग के टाइम पे मैं फखर जमान को छोड़ सकता हूँ। सैम आयुब को मैं नहीं रख रहा, खेलने के चांसेस कम है, अगेन ओपनर लेफ्ट हैंडर है, अगर खेले तो। मिलिंद कुमार भी इंडियन डोमेस्टिक में खेल चुके हैं, बट यहाँ खेलने का कम चांस है। नीतीश कुमार को भी नीचे खिला रहे हैं, गजानंद सिंह और जहांगीर को भी मैं नहीं रखूंगा। ऑलराउंडर में कोरी एंडरसन मस्ट है, आपके लिए मीडियम पेस भी करते हैं लेफ्ट आर्म और लेफ्ट आर्म बल्लेबाजी भी। शादाब खान मस्ट है, लेग स्पिन करेंगे। देखो मैं ये कह सकता हूँ इनका बॉलिंग से फॉर्म एकदम खराब है, शदाब ने इतनी गंदी बॉलिंग करी है पिछले कुछ टाइम में, कहने की हद नहीं है, बट बंदा ऑलराउंडर है, बैट भी कर जाता है, कैचिंग पोजीशन में भी रहता है, और कुछ नहीं पता यूएसए के सामने आउट भी कर जाए, है तो सामने यूएसए ना, दो तीन आउट कर सकते हैं, कुछ नहीं मालूम। तो शदाब को रखना पड़ रहा है, चाहे इनका फॉर्म अच्छा नहीं है, शायद बड़ी टीम को ही होती सामने बहुत ज़्यादा जैसे इंडिया तो मैं इग्नोर कर देता, बट यहाँ पे सामने यूएसए है। शदाब सच बताऊं तो मुझे पसंद भी है, बट इनका बॉलिंग फॉर्म अच्छा नहीं चल रहा। एक टाइम पे पीएसएल में तो हम इनको रोज कैप्टन करते थे, वहाँ दो दो आउट करते थे, बैटिंग भी करते थे।
यहाँ मैं रख के जरूर चलूंगा। इवन ग्रैंडिंग में सीवीसी ट्राई कर सकते हो, रीजन कैचिंग पोजीशंस, बल्लेबाजी भी करते हैं और लेग स्पिन से क्या पता विकेट निकाल ही जाए यूएसए के सामने। इमाद अनअवेलेबल है साइड स्ट्रेन की वजह से, स्टीवन टेलर आ जाएंगे वन डाउन पे, अच्छे बैटर हैं, इनफैक्ट ओपनिंग पे आ जाएंगे स्टीवन टेलर, माफ करना ओपनिंग पे आएंगे और ऑफ ब्रेक भी करेंगे। स्टीवन टेलर एक टाइम पे यूएसए के लिए वन डाउन आते थे, लेकिन अब ऑलमोस्ट कंफर्म्ड है कि ओपनिंग पे ही आएंगे। पिछले कुछ साल में इन्होंने ओपनिंग ही करी है, एक से दो साल में। तो स्टीवन टेलर ऑफ ब्रेक तो करते हैं, लेकिन कितनी ऑफ ब्रेक करेंगे लेफ्ट हैंडर्स पर डिपेंड करता है। पाकिस्तान में फखर जमान है, यदि सैम आयब भी खेल गए तो स्टीवन टेलर का और बड़ा इंपॉर्टेंस है, बट सेफ रहेगा स्टीवन टेलर को लेना, रिस्की रहेगा ड्रॉप करना। इफ्तिकार नीचे आ रहे हैं फिनिशिंग करने, शैडले को रखा हूं जो मीडियम पेस भी करते हैं, विद द बैट भी कंट्रीब्यूट करते हैं। निसर्ग पटेल स्पिन करते हैं बट खेलने के चांस कम है। ये शैडले साउथ अफ्रीका के डोमेस्टिक क्रिकेट में बड़ा नाम रह चुका है, बहुत अच्छी इनकी फास्ट बॉलिंग है। इनफैक्ट मैं कहूंगा यूएसए के अली खान के साथ मेन बॉलर ये हैं और आपको ये रन्स भी दे सकते हैं, ठीक है, with the bat lower order में। एक काम करना पड़ेगा दोस्तों, हो सकता है यहाँ पे आपको फखर जमान को छोड़ना पड़े अगर आपको अली खान को कैरी करना है, ये सारा टॉस पर डिपेंड करेगा, ठीक है। अभी मैं बॉलिंग पे आ रहा हूं, पहले तो शाहीन अफरीदी, हैरिस रऊफ, नसीम शाह, ये तीन मुझे चाहिए ही चाहिए। मैं ना फिलहाल के लिए फखर जमान को छोड़ रहा हूं, अगर पाकिस्तान चेस करता है ये काम मुझे करना पड़ेगा, ठीक है। Shaheen Afridi left arm fast कर देंगे, आपके लिए इंपॉर्टेंट है। Haris Rauf right arm fast important है, दो ओवर मिडल फेज में डालेंगे छह से चौदह में, एक आधा ओवर डेथ में डालते हैं, बाकी एक इनका खुला ओवर रहता है, कभी डेथ में कभी मिडल फेज में, ठीक है, डिपेंडिंग ऑन सिचुएशन कैसी इनकी बॉलिंग जा रही है। नसीम शाह मस्ट है, Harmeet Singh left arm spin भी करते हैं, थोड़ी बहुत लोअर ऑर्डर में बल्लेबाजी। मोहम्मद आमिर लेफ्ट आर्म फास्ट है, देन आप पास यहाँ अली खान है। अब मेरे पास ना एक दो प्लेयर हैं जिन पे आपको खासा ध्यान रखना है टॉस के हिसाब से। इफ पाकिस्तान बैट कर रहा है तो फखर जमान की भी इंपॉर्टेंस ज़्यादा है, अली खान की भी इंपॉर्टेंस ज़्यादा है, क्योंकि अली खान यूएसए से डेथ बॉलिंग कर जाएंगे और फखर जमान आपके लिए बल्लेबाजी करेंगे। लेकिन अगर यूएसए चेजिंग कर रहा है, ठीक है, और इनफैक्ट पाकिस्तान चेजिंग कर रहा है, मुझे कहना चाहिए, यानी पाकिस्तान बाद में बल्लेबाजी कर रहा है, पाकिस्तान के बाद में बल्लेबाजी करने के टाइम पे फखर जमान टू डाउन पे बल्लेबाजी आएगी कि नहीं, अली खान कितना कंट्रोल कर पाएंगे गेम में, क्या डेथ ओवर्स की जरूरत पड़ेगी भी पाकिस्तान के सामने सेकंड इनिंग्स में तो बॉलिंग है यूएसए की उस केस में, है ना, क्योंकि चेस तो पाकिस्तान कर रहा है, जब सेकंड इनिंग्स में यूएसए की बॉलिंग आ रही है पता नहीं है डेथ में आ भी पाएंगे कि नहीं। इस रीजन से ये सारा गेम पे डिपेंड करेगा। फिलहाल मैं अपनी टीम में हरमीत सिंह को लेके जा रहा हूं, मैं होप कर रहा हूं कि ऐसा ही हो कि पाकिस्तान चेस करे तो मेरी कुछ ऐसी टीम रहेगी। लेकिन मैं फिर से आपको बता रहा हूं मेरे दोस्तों, ध्यान से समझना, टॉस के अकॉर्डिंग टीम में चेंज हो सकता है। हो सकता है मेरे को फखर जमान और अली खान को कैरी करना पड़े अगर पाकिस्तान की बैट फर्स्ट है, ये चेंजेस मुझे करने पड़ेंगे। फिलहाल मेरी ये टीम है दोस्तों। कैप्टन वाइस कैप्टनसी पास आपके पास ऑप्शंस बहुत है। बाबर आजम भी अच्छे ऑप्शन है, बाबर आजम के साथ दोस्तों शाहीन शाह अफरीदी है, मोहम्मद रिजवान है। इन्हीं तीनों में रिजवान, बाबर और शाहीन में मेरे सीवीसी रहेंगे। फिलहाल मेरे कैप्टन बाबर हैं दोस्तों, इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, ओपनिंग पे भी आ रहे हैं, और वाइस कैप्टन मेरे शाहीन शाह अफरीदी हैं, ठीक है। इसको आप चेंज करके रिवर्स भी कर सकते हो, स्पेशली अगर पाकिस्तान की बॉल फर्स्ट है और आपको लगता है यूएसए के 130 से 140 से ऊपर नहीं जाएंगे तो आप कैप्टनसी भी शाहीन को दे सकते हो, हो सकता है तीन आउट भी कर जाए, जो उन्होंने मल्टीपल टाइम्स रिसेंट पास्ट में किया है। बट फिलहाल मेरे कैप्टन है बाबर, वाइस कैप्टन है शाहीन। आपके लिए मैं एक बार क्लियरली नोट कर देता हूँ, कैप्टनसी जा रही है बाबर के साथ, वाइस कैप्टनसी शाहीन शाह अफरीदी के साथ।
अगर कोई चेंज होगा टेलीग्राम में इन्फॉर्म कर दूंगा, टॉस के अकॉर्डिंग जो होने वाले हैं, जैसे मैंने ऑलरेडी जिक्र किया फखर जमान और अली खान का। लिंक दोस्तों आपको टेलीग्राम का वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। यूट्यूब पर सब्सक्राइब नहीं किया तो करें, टेलीग्राम में नहीं जुड़े तो जुड़ जाएं। अगली वीडियो में मिलने आता हूं, तब तक ध्यान रखें।